बड़ी खबर बिहार से है, जहां नीतीश कुमार की मंत्री मंजू वर्मा को आखिरकार इस्तीफा दे देना पड़ा है। और दूसरी बड़ी खबर है, दक्षिण भारत की राजनीति में एक बड़े अध्याय का अंत हुआ करुणानिधि की मृत्यु के तौर पर, और आज उनकी अंतिम यात्रा के दौरान हजारों लाखों की तादाद में लोग अपने नेता को अंतिम श्रद्धांजलि देने के लिए उमड़ पड़े हैं। आज तक की मुहिम का बड़ा असर हुआ है। आखिरकार नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में सहयोगी मंत्री मंजू वर्मा को इस्तीफा देना पड़ा है, जिनके पति पर यह आरोप था कि बिहार के मुजफ्फरपुर में जो बालिका गृह में कांड हुआ उसमें उनका रोल हो सकता है, क्योंकि बच्चियों ने जो गवाहियां दी थी उसमें उनका नाम आया था। और आज इस मामले के मुख्य आरोपी ब्रजेश ठाकुर ने सीखचों के पीछे से जो गवाही दी और कहा कि मंत्री के साथ सत्रह बार मेरी फोन पर बातचीत हुई है, उसके बाद आखिरकार मंत्री को इसमें इस्तीफा दे देना पड़ा। लगातार जे डी यू के नेता टी वी चैनल पर आकर मंत्री के पक्ष में गवाहियां दे रहे थे, उनके पक्ष में दलीलें दे रहे थे, ये कहते हुए कि आखिर मंत्री को क्यों हटाया जाए, लेकिन मजबूरन नीतीश कुमार को आज उनको हटाना पड़ा। इस्तीफा मंत्री मंजू वर्मा ने अब से कुछ देर पहले जाकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को सौंप दिया है। आपको बता दें कि लगातार आज तक यह खबर दिखा रहा था, अपने दर्शकों तक पहुंचा रहा था और बार बार आज तक ने यह सवाल पूछा था कि जब मंत्री के पति पर इस तरीके के संगीन आरोप लग रहे हैं तो आखिरकार इस मंत्री पर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है। उसके पीछे के जातीय समीकरणों का हवाला भी दिया कुछ लोगों ने दबी जुबान में, लेकिन मजबूरन नीतीश कुमार को अपनी मंत्री मंजू वर्मा से इस्तीफा लेना पड़ा। समाज कल्याण मंत्रालय मंजू वर्मा के पास था और बहुत सारे ग्रांट एन जी ओ के तौर पर ब्रजेश ठाकुर को, बहुत सारी मदद पत्रकार के तौर पर ब्रजेश ठाकुर को दिए जाने का आरोप जे डी यू की और बी जे पी की सरकार पर लग रहा था, जिसके बाद सरकार बैकफुट पर थी और मजबूरन आखिरकार आज मंत्री मंजू वर्मा से इस्तीफा नीतीश कुमार की सरकार को कराना पड़ा। आपको बता दें कि पिछले करीब दस दिन से लगातार यह खबर टेलीविजन पर थी, सुर्खियों में थी, लगातार बिहार की सरकार से सवाल पूछे जा रहे थे। सबसे पहले आज तक ने यह सवाल उठाया था कि आखिरकार मंत्री मंजू वर्मा इस मंत्रिमंडल में क्यों हैं जब उनके पति को लेकर इतने संगीन आरोप आ रहे हैं। तो जे डी यू के नेताओं का कहना था कि जांच हो रही है, सी बी आई जांच कर लेगी। अगर सी बी आई मंत्री मंजू वर्मा पर कोई आरोप लगाती है, कोई चार्जशीट में बात आती है, तब उन पर कार्रवाई करने की नौबत आएगी। लेकिन आज ब्रजेश ठाकुर की बातें जब सामने आई हैं उसके बाद मजबूरन मंजू वर्मा का इस्तीफा सरकार को कराना पड़ा। मेरे सहयोगी रोहित सिंह इस समय मंजू वर्मा के घर के बाहर लाइव मौजूद हैं, सीधे हम उनका रुख कर सकते हैं। रोहित, यह काम अगर एक हफ्ते पहले, दस दिन पहले मुख्यमंत्री ने कर दिया होता तो शायद इतनी फजीहत ना हुई होती।
जी बिल्कुल, अगर कार्रवाई सही समय रहते होता तो जाहिर सी बात है इतनी फजीहत नहीं होती, लेकिन मान के चलिए दो हज़ार उन्नीस का चुनाव है, कास्ट कंसिडरेशन को भी ध्यान में रख के फैसले लेने पड़ते हैं। और जिस जाति से मंजू वर्मा आती है, कुशवाहा समाज से, उसका सात से आठ प्रतिशत वोट बैंक है, तो इसको लेकर नीतीश कुमार के लिए फैसला लेना बेहद मुश्किल हो रहा था। लेकिन आज जिस तरीके से तीन बड़े खुलासे हुए हैं उसके बाद नीतीश कुमार अगर कोई फैसला नहीं लेते तो जाहिर सी बात है उनकी और ज़्यादा फजीहत होती। जिसमें सबसे बड़ा जो आज एक जो खुलासा हुआ है वो ये कि सी बी आई ने जो कॉल डिटेल रिकॉर्ड जो निकाले हैं उसमें ये बात साफ हो गया है ब्रजेश ठाकुर के तीन सिम कार्ड से कि पिछले जनवरी इस जनवरी से मई के बीच में सत्रह दफ़ा ब्रजेश ठाकुर ने मंजू वर्मा के पति चंदेश्वर वर्मा से मुलाकात बातचीत की है फ़ोन पर, और इस दौरान नौ बार चंदेश्वर वर्मा जो है वो उस बालिका गृह में भी गया है मुजफ्फरपुर में, जहां पर वो महापाप हुआ है। और तीसरी जो सबसे बड़ी बात थी, जो आप कह सकते हैं आखिरी कील साबित हुई ताबूत में, वो था ब्रजेश शर्मा ब्रजेश ठाकुर का कैमरे पर आकर ये बात को कबूल करना, जो सबसे बड़ा आरोपी है इस मामले में, कि हाँ वो मंजू वर्मा के पति को जानता था, उसके साथ उसके संबंध से उससे बातचीत हुआ करती थी। तो ये तीन बड़े खुलासे के बाद भी अगर मंजू वर्मा बनी रहती तो नीतीश कुमार के लिए भी और ज़्यादा फजीहत हो सकती थी। इसीलिए दबाव बनाया गया मुख्यमंत्री के तरफ से, और उसके बाद ढाई बजे मंजू वर्मा ने अपना इस्तीफा लेकर एक अणे मार्ग पहुंची मुख्यमंत्री के आवास पर और वहां पर जाकर उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया है। इस वक्त हम मंजू वर्मा के घर के बाहर ही खड़े हैं। अभी जो अंदर से कोई बात करने को तैयार नहीं है, लेकिन जो जानकारी आ रही है, कुछ लोग अंदर से आए थे कि मैडम आज बात नहीं करेंगी, मैडम कल बात करना चाह रही हैं, कल मीडिया वालों को बुलाया जाएगा। लेकिन जिस तरीके से ये पूरा प्रकरण चल रहा था उसमें कहीं ना कहीं मंजू वर्मा काफ़ी दबाव में थी। लेकिन आज के जो तीन बड़े खुलासे हुए हैं उसके बाद तो मंजू वर्मा का अपने पद पर बने रहना काफ़ी मुश्किल हो गया था और उनको इस बात का इंडिकेशन मुख्यमंत्री के तरफ से भी मिला कि अब आप पद पर नहीं बनी रह सकती हैं, क्योंकि नीतीश कुमार ने दो दिन पहले ही कह दिया था कि जब भी मुझे कोई डायरेक्ट एविडेंस मिलेगा मंजू वर्मा या उसके पति के खिलाफ तभी मैं कार्रवाई करूंगा। और आज के तीन बड़े जो खुलासे थे वो जाहिर सी बात है उसके बाद मंजू वर्मा के ऊपर भी काफ़ी दबाव बना और उन्होंने ढाई बजे जाकर एक अणे मार्ग में अपना इस्तीफा सौंप दिया है।
जी बिल्कुल, मंत्री मंजू वर्मा को आखिरकार इस्तीफा देना पड़ा।
रोहित।
नीतीश कुमार ये कह रहे थे डायरेक्ट एविडेंस मिलेगा तब हम इन पर कार्रवाई करेंगे। ये डायरेक्ट एविडेंस मिलने में दस दिन लग गए रोहित सिंह, जबकि बच्चियों ने पहली गवाही के दौरान ये बात साफ साफ कह दी थी कि ये सज्जन आते थे, उनको लेकर इस तरीके के इंडिकेशंस लगातार आ रहे थे। क्या कास्ट समीकरण इतना ज्यादा अहम था नीतीश कुमार के लिए कि उन्होंने अपनी पूरी साख दांव पे लगा दी?
बिल्कुल, देखिए, बात कहना गलत नहीं होगा, कास्ट कंसिडरेशन यहाँ पे बहुत ज़्यादा मायने रखता था, जिसके वजह से फैसले लेने में देरी हुई। बच्चियों ने कहा कि एक बड़े तोंद वाला नेता आता आता था हमारे यहाँ शेल्टर होम पर, जो हमारे साथ गलत काम करता था। जाहिर सी बात है, इशारा साफ तौर पर चंदेश्वर वर्मा के तरफ था, लेकिन इसके बावजूद भी मंजू वर्मा ने भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ी मुख्यमंत्री को गुमराह करने के लिए, क्योंकि जैसे ही ये खुलासा आज से एक हफ्ते पहले हुआ था कि चंदेश्वर वर्मा भी इसमें शामिल हो सकते हैं इस पूरे रैकेट में, तो उसके बाद नीतीश कुमार ने उनसे जवाब तलब भी किया था और उस दौरान मंजू वर्मा ने ये कह दिया था कि उनका इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, उनके पति का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, और मुख्यमंत्री ने ये बात उस वक्त मान ली थी और इसी के आधार पर उन्होंने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया डंके के चोट पर और कह दिया कि कोई साक्ष्य मौजूद नहीं है मंजू वर्मा या उनके पति के खिलाफ, इसीलिए मैं कोई कार्रवाई नहीं करूंगा। लेकिन अब जो आज के खुलासे हुए हैं, तीन बड़े खुलासे।
रोहित, मैं आपको थोड़ा सा रोक रहा हूं। हमारे साथ जे डी यू के वरिष्ठ नेता पवन वर्मा इस वक्त फोन लाइन पर आ गए हैं। पवन जी, आखिरकार मजबूरन सरकार को मंत्री का इस्तीफा कराना पड़ा।
नीतीश जी ने तो पहले ही अपनी प्रेस वार्ता में स्पष्टीकरण किया था कि इस मामले में किसी भी तरह की नरमी नहीं बरती जाएगी और उन्होंने कहा था जो मंत्री के खिलाफ आरोप है, अगर उनकी वजह से कोई भी कारण ऐसा बनता है जिससे उनका त्यागपत्र लेना जरूर होगा या वो खुद त्यागपत्र लेंगी तो वो उस तरह से एक्शन लेंगे और यही हुआ है। हर तरह का एक्शन जो लेना जरूरी था और अब मंत्री का त्यागपत्र ये नीतीश जी के रहते हुए इस मामले में कोई नरमी नहीं बरती जाएगी और जितने दोषी हैं उनको पूर्णतः दंडित किया जाएगा।
आपको लगता नहीं मंत्री का इस्तीफा लेने में देर की आपकी सरकार ने?
मैं नहीं समझता कि देर की, जब कोई सबूत आए, कोई प्रमाण आए जिसके आधार पर उनको एक्शन लेना है आगे, तो उन्होंने तुरंत लिया। आखिरकार वो मुख्यमंत्री हैं, सरकार चला रहे हैं और मंत्री को अगर जाना था और उनके खिलाफ कोई सबूत है तब उन्होंने सही समय पर एक्शन लिया है।
आप ये कह रहे हैं कि उन्होंने तो पहले ही कह दिया था डायरेक्ट एविडेंस आएगा तो कार्रवाई करेंगे। विपक्ष ये कहेगा कि हम अगर दिल्ली जंतर मंतर जाके नहीं बैठते तो इनकी नींद नहीं खुलती।
जी देखिए, विपक्ष जो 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 विपक्ष को कहना वो तो कह गई। आप ये देखिए कि कार्रवाई क्या हो रही है,
इस बात से तो इनकार नहीं कर सकते ना कि सरकार की फजीहत हुई इसमें काफी।
कोई फजीहत नहीं हुई। आप देखेंगे कि धीरे धीरे आप सबको पूरी तरह आश्वस्त होंगे आप सब कि इस मामले में जो कार्रवाई जरूरी है वो होगी और कोई ऐसा नहीं है जो इस कांड से किसी भी तरह से, इस जघन्य कांड से जुड़ा है जो उसको बख्शा जाएगा।
जो बात आज ब्रजेश ठाकुर ने कही है पुलिस की गाड़ी में बैठकर शिक्षकों के पीछे से, उससे ऐसा इशारा मिलता है कि अकेले ये मंत्री नहीं, कई और बड़े लोग भी शामिल हो सकते हैं इसमें।
अब जब सी बी आई को कार्रवाई जांच दे दी गई है, सी बी आई अपना काम कर रही है, कानून को अपना काम करने दीजिए, जो सबूत सामने आएंगे उस पर एक्शन होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। पवन वर्मा, जे डी यू के वरिष्ठ नेता, वो कह रहे हैं कि नीतीश कुमार ने तो पहले ही कह दिया था कि इस मामले में जैसे ही डायरेक्ट एविडेंस मिलेगा हम कार्रवाई करेंगे, और नीतीश कुमार ने पहला एविडेंस मिलने के बाद मंत्री पर कार्रवाई की है। सीधे सीधे तौर पर आपको यह बता दें कि पिछले दस दिन से लगातार इस मामले को लेकर सवाल उठाए जा रहे थे। बार बार सवाल उठने के बाद आखिरकार जब विपक्ष सड़कों पर उतर आया पूरी तरह से, तब जाकर नीतीश कुमार ने पहली बार इस मामले में मुंह खोला। उसके बाद जब लगातार सवाल उठने बंद नहीं हुए तो नीतीश कुमार को इस मामले में मजबूरन कार्रवाई करनी पड़ी। हालांकि उनकी पार्टी इस समय पीठ थपथपा रही है कहते हुए कि हमारे मुख्यमंत्री ने सख्त कार्रवाई की है, अपने मंत्री पर कार्रवाई की है, लेकिन इस बात से भी कोई इनकार नहीं कर सकता कि पिछले कुछ दिनों से लगातार इस बात को लेकर सवाल उठ रहे थे कि क्या कहीं जातीय समीकरणों को ध्यान में रखते हुए, आने वाले चुनाव को ध्यान में रखते हुए मंत्री पर कार्रवाई करने से नीतीश कुमार बच रहे हैं। आलोक मेहता हमारे साथ यहां वरिष्ठ पत्रकार स्टूडियो में मौजूद हैं, शेखर अय्यर हमारे साथ यहां वरिष्ठ पत्रकार स्टूडियो मौजूद हैं और श्री कृष्णा स्टूडियो में वरिष्ठ पत्रकार मौजूद हैं। आप तीनों का स्वागत है। आज दो बड़ी खबरें हैं। एक तरफ राजनीतिक तौर पर एक यात्रा में ब्रेक लगा है मंजू वर्मा की, नीतीश कुमार को झटका पड़ा है इस बात से कि उनकी मंत्री को जाना पड़ा, और दूसरी तरफ करुणानिधि की अंतिम विदाई इस समय चल रही है। तमिलनाडु की सड़कों पर, चेन्नई की सड़कों पर देख सकते हैं सैलाब, बड़ी तादाद में लोगों का हुजूम है जो उनको अपनी श्रद्धांजलि देने के लिए उतरे। लेकिन आलोक जी, मैं पहले आपसे कमेंट इस बिहार की खबर पर लेना चाहता हूं। आपको लगता है कि ये मामला और ये बात इतनी सामान्य है जिस तरीके से पवन जी अभी बताने की कोशिश कर रहे थे?
देखिए, जे डी यू उसकी तरफ से उनकी तरफ से वही बात कहेंगे, लेकिन पहली बात तो यह है कि आज तक ने मैंने आप लोगों ने जितना उठाया उसका असर पहले ही हो जाना चाहिए था। मीडिया को कहा जाता है देखिए अरे आप उड़ा देते हैं, पहले फैसला करते हैं, लेकिन और आश्चर्य की बात यह है नीतीश कुमार एक शक्तिशाली मुख्यमंत्री हैं, बी जे पी का उनको समर्थन है, यहाँ पर भी केंद्र सरकार भी है। इतने दिनों से आप देखिए कि लगभग इतना समय हो गया, हफ्तों निकल गए, क्या उनके पास अपने जो सोर्सेज होते हैं, सरकारी मशीनरी होती है, इंटेलिजेंस होता है, उसकी ये सूचना नहीं थी? निश्चित रूप से उनके पास सूचना थी, लेकिन वो चाहते थे कि अपने आप वो अपराधी ये कह दे कि हाँ जी हमारे संबंध थे, उसके बाद हम कुछ करेंगे। क्योंकि आप देखिए जितने दिन तक उसको अस्पताल में रखने की सुविधाएं दी जा रही, सत्ता के जितने लाभ या जितना संरक्षण मिल सकता है अपराधी जिसको कहे, वैसे तो अदालत फैसला करेगी कि उसको कितना दंड हो, कितना कितना उसने अपराध किए हैं, लेकिन सवाल यह है कि इतने बड़े आरोपी।
ये इतना लेट इस्तीफा लिया गया है मंजू वर्मा से।
चंद्रशेखर वर्मा जी, एक मिनट एक मिनट,
जहां तक सवाल है कि उन्होंने इस्तीफा दिया है, तो देखिए हर आदमी जो है ना, सबको अपना मान सम्मान, अपने समाज के मान सम्मान की रहती है। उन्होंने इस्तीफा दिया तो इसीलिए दिया होगा कि चलो आप लोगों का इतना ज़्यादा विपक्ष का भी दबाव है। हालांकि विपक्ष जिनके खिलाफ चार्जशीट है, जिनके खिलाफ जिनके यहाँ रेड हुआ, वो तो बैठे अपने पद पे, और एक मंजू वर्मा जी का इस्तीफा के लिए उन लोगों ने इतना हंगामा किया, तो इन्होंने दिया तो अपने मान सम्मान को बचा।
तो अब क्या डिमांड कर रहे हैं कि पूरा सी डी आर को सार्वजनिक किया जाए, विपक्ष के लोग भी होंगे जिनसे बात हुई होगी।
जितने लोगों से ब्रजेश ठाकुर जी की बात होती थी सबकी होनी चाहिए सार्वजनिक। सिर्फ एक मंजू वर्मा जी के पति तो नहीं सिर्फ बात करते थे, जितने लोग बात करते रहे होंगे सबका डिटेल आना चाहिए और सबका सार्वजनिक होना चाहिए। दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए। ये नहीं कि एक आदमी को टारगेट करके पूरा का पूरा सब लोग उनके पीछे लग जाए।
छोटे भैया हाँ,
एक महिला मंत्री थी, सब लोग उनके पीछे लग गई, तो अब क्या उन्होंने कैसे दिया, जाके जरा पता करते तो फिर पता।
उन्हें ये
अरे भाई ऐसा ऐसा हम हम मिलते हैं उनसे, एक बार मिल के बात करते हैं।
ठीक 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 ठीक।
नहीं, एक।
रामेश्वर महतो, रामेश्वर महतो, रामेश्वर।
माथुर हैं, हम एक बार रोहित सिंह के पास चले चल रहे हैं सीधे। कौन है रामेश्वर माथुर? रोहित सिंह जरा बताइए, जो कह रहे हैं कि बाकी लोगों की कॉल डिटेल भी आए, कौन कौन बात करते थे, केवल एक व्यक्ति को टारगेट किया जा रहा है।
जी, रामेश्वर महतो जो है वो जे डी यू से ही एम एल सी हैं और अभी कुछ ही देर पहले वो यहाँ से अंदर मंजू वर्मा से मिलने गए हैं। साफ तौर पर वो बचाव कर रहे हैं यहाँ पर मंजू वर्मा का, कह रहे हैं कि अगर खुलासा हो रहा है तो सबके खिलाफ खुलासा हो। मीडिया को आरोप पे कटघरे में खड़ा कर दिया कि आपके वजह से मंत्री जी को इस्तीफा देना पड़ा है। ये नहीं उस बात को जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ब्रजेश ठाकुर ने इस बात को कबूल किया कि मंत्री के पति के साथ उनके साठगांठ थे, उनसे मिलीभगत थी, लेकिन उल्टा मीडिया को ही यहाँ पर दोष आरोपण करके अंदर मंत्री जी से, जो अब पूर्व मंत्री हो चुकी है मंजू वर्मा, उनसे मिलने के लिए अंदर चले गए हैं रामेश्वर महतो।
चलिए, एक बात तो कम से कम है, जो जे डी यू के नेता कह रहे हैं कि नीतीश जी ने कार्रवाई का भरोसा दिया था, उन्होंने कार्रवाई कर दी सबूत मिलने पे, उस बात को वो खारिज कर रहे हैं और मान रहे हैं कि मीडिया के दबाव में इस्तीफा करवाना पड़ा सरकार को, वरना शायद उनकी नीयत नहीं थी इस्तीफा कराने की।
जी देखिए, जिस तरीके से मुख्यमंत्री का समर्थन प्राप्त था मंजू वर्मा को, उसके बाद ये काफ़ी मुश्किल लग रहा था कि मंजू वर्मा इस्तीफा देंगी भी कि नहीं, क्योंकि अब बात साफ है, एक हफ्ते पहले मंजू वर्मा ने मुख्यमंत्री को गुमराह कर दिया, कह दिया मेरे कोई रिश्ते नहीं है ब्रजेश ठाकुर के खिलाफ, मेरे पति के भी कोई रिश्ते नहीं है। मुख्यमंत्री ने भी वो बात जो है वो मान ली। उसके बाद उन्होंने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिया डंके के चोट पर और कह दिया, क्लीन चिट दे दिया कहीं ना कहीं मंजू वर्मा को और उनके पति को भी। लेकिन ये बात जरूर लगाया था एक राइडर कि अगर कभी कोई सबूत मिलता है तो मैं कार्रवाई से पीछे नहीं हटूंगा। लेकिन आज जिस तरीके से एक के बाद एक खुलासे हुए हैं, तीन बड़े खुलासे हुए हैं, कॉल डिटेल्स सामने आया है, सत्रह बार बातें हुई थी ब्रजेश ठाकुर और चंदेश्वर वर्मा के खिलाफ, नौ बार की जानकारी मिली है चंदेश्वर ठाकुर उस शेल्टर होम में जाया करते, चंदेश्वर वर्मा जाया करते थे उस शेल्टर होम में। और उसके बाद ब्रजेश ठाकुर का खुद कबूलनामा कि वो मंजू वर्मा के पति को जानते हैं, उनके साथ मिली भगत थी। इसके बाद तो नीतीश कुमार के लिए काफ़ी मुश्किल हो गया था कि इस मंजू वर्मा को उनके पद पर ही बने रहने दे, और उसके बाद दबाव बनाया गया मुख्यमंत्री के तरफ से, जिसके बाद ही इस्तीफा संभव हो पाया है। लेकिन यहाँ दोष आरोपन मीडिया पर दिया जा रहा है कि आपने खबरों को इतनी ज़्यादा प्रमुखता से दिखाया कि आपकी वजह से इस्तीफा देना पड़ा है मंत्री को।
रोहित एक बात रोहित एक बात मैं जोड़ना चाह रहा था कि जिस तरह से वो तो मीडिया का नाम लेकर के उसी व्यक्ति को कितना लाखों रुपए का फ़ायदा भी दिया जा रहा था।
बिल्कुल वापस आते हैं आपके पास। आलोक जी कुछ कहना चाह रहे हैं, बोलिए।
ये व्यक्ति मीडिया मुजफ्फरपुर जैसे शहर में फर्जी जिसको कह सकते हैं, उसको पत्रकार भी नहीं कहना चाहिए, मीडिया के नाम पर ही वो कर रहा था। तो आप मीडिया को उसके लिए कटघरे में खड़ा करना और भी हास्यास्पद है।
हम्म
वही सरकार उसको मदद करती थी। और ये बात रोहित सच है कि कुछ और नेताओं के नाम हो सकता है दूसरी पार्टियों के नाम भी सामने आए, चूँकि कल तक तो यही सरकार में सब लोग शामिल ही थे।
हम्म बिल्कुल, रामेश्वर महतो जिस तरह से कह रहे थे उसके बाद ऐसा लगता है कि उनका हौसला बढ़ा है थोड़ा सा, खास तौर पे ब्रजेश ठाकुर का बयान सुनने के बाद, जिसमें यह संकेत है कि वो कांग्रेस में शामिल होने की तैयारी कर रहा था और कांग्रेस से चुनाव भी लड़ने की तैयारी में था। ब्रजेश ठाकुर का बयान सुनवाते हैं आज जो मीडिया कैमरों के सामने उसने दिया, सुनिए जरा क्या कहा उसने।
कॉल डिटेल्स आया है, मंजू वर्मा के पति से आपकी बात हुई है पैंतीस बार पिछले तीन महीना के अंदर, क्या ये मामला पूरा?
नहीं नहीं, किसी किसी बिंदु पर बात हुई है, पॉलिटिकल इशू पर बात हुई है, किसी कार्यवश बात कभी नहीं हुई आज तक उनसे। कोई ऐसा परिचय कोई ऐसा परिचय भी मेरा नहीं है उनसे।
तो सुना आपने ब्रजेश ठाकुर का आज का बयान और उसके बाद मचा बिहार की राजनीति में घमासान, जिसके बाद मजबूरन नीतीश कुमार को इस्तीफा कराना पड़ा। उनके एम एल सी रामेश्वर महतो सीधे सीधे तौर पर मीडिया पर आरोप लगा रहे हैं कि आप लोगों का दबाव था इसलिए सरकार को इस्तीफा देना पड़ा। अपनी सामाजिक छवि को ध्यान में रखते हुए मंत्री को मजबूरन ये इस्तीफा देना पड़ा। सुजीत झा हमारे साथ लाइव आ गए हैं इसी खबर पर और जानकारी लेकर। बताइए सुजीत, क्या अपडेट आपके पास आ रहा है?
देखिए रोहित, सबसे बड़ी बात है कि जो घटना घटी है मुजफ्फरपुर बालिका कांड को लेकर लगातार एक तरह से कहा जाए तो शिथिलता देखने को आ रही है, खासतौर पर आ, सरकार की तरफ से, मुख्यमंत्री की तरफ से जो कार्रवाई हो रही है। हालांकि जब ये आ, मामला शुरू हुआ था उस समय तुरंत इकतीस मई को एफ I R दर्ज होता है और दो तारीख को सारे लोग गिरफ्तार हो जाते हैं, तो दस लोग। लेकिन जो सी बी आई की मांग है उसमें भी देरी हुई देने में। उसके बाद जो हाई कोर्ट की निगरानी में होनी चाहिए ये ये पूरा मामला, इसको लेके भी दो तीन दिन तक टाल मटोल होता रहा, फिर आखिर में वो भी दिया गया। इस्तीफे की मांग भी हो रही थी, लगातार दबाव बढ़ता जा रहा था, उसमें भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने देरी की। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो कार्रवाई हो रही है, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें देरी हो रही है, जिसकी वजह से जो भी विपक्ष है वो लगातार हावी है। यही वजह है कि अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के इस्तीफे की मांग होने लगी है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो देरी की वजह से इस तरह की बात सामने आ रही है। दूसरी तरफ ये बताएं कि ये जो पूरा मामला जो है, ये जो मंजू वर्मा का, मंजू वर्मा ने पहले ही दिन कहा था कि सिर्फ एक बार उनके पति गए थे मुजफ्फरपुर, लेकिन जब हम लोगों ने पता किया तो लगातार इनका आना जाना था। हालांकि उसके कोई सबूत नहीं थे। सर्किट हाउस में उनके रुकने की वहाँ के लोग जानते हैं कि वो लगातार वहाँ जाते थे मुजफ्फरपुर में। तो, तो ये सबूत के तौर पर हालांकि एंट्री वहाँ पे नहीं थी उस तरीके से, लेकिन जो कॉल डिटेल आया है उससे ये स्पष्ट हो गया है कि ब्रजेश ठाकुर के डायरेक्ट संबंध मंजू वर्मा के पति के साथ थे। ऐसे में अब नीतीश कुमार के पास कोई चारा नहीं था। हालांकि उन्होंने कहा था परसों के अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि कोई प्रमाण मिलता है, कोई इस तरह की बात होती है तो मैं तुरंत कार्रवाई करूंगा। और यही हुआ कि जब आज ब्रजेश ठाकुर का बयान भी आया कि हाँ हमारी बात होती थी, हालांकि उन्होंने कहा कि अब राजनीतिक बात होती थी, जबकि मंजू वर्मा के पति को इस तरह के वो कार्यकर्ता रहे हैं पूर्व में, कभी उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा और उनसे वो राजनीतिक बात करते थे। और ये तो और पता चलेगा कि और क्या क्या बातें होती थी। तो ये एक बड़ा सबूत सामने आया नीतीश कुमार के सामने, और उन्होंने आज दोपहर में मंजू वर्मा को बुलाया मुख्यमंत्री आवास में और उनसे इस्तीफा लिया कि आप इस्तीफा दीजिए, क्योंकि मंजू वर्मा ने एक हफ्ते पहले ये मुख्यमंत्री को बताया था कि उसमें कोई संलिप्तता नहीं है, कोई सच्चाई नहीं है, और उसको मान भी लिया था उन्होंने कि वो पूरी तरह से इस बात से सहमत थे। जैसा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने लगातार कहा कि हमने उनसे बात की, उन्होंने बताया कि हमारी कोई संलिप्तता नहीं है, जांच होने दीजिए, सी बी आई जांच होने दीजिए। तो एक तरीके से निश्चितता थी नीतीश कुमार को। लेकिन आज का जो आज का जो घटनाक्रम है उसको देखते हुए ये चीजें स्पष्ट हो गई कि कहीं ना कहीं ये मंजू वर्मा के पति और ब्रजेश ठाकुर में ये साठगांठ है, बातचीत होती है और ये मोबाइल के कॉल डिटेल से स्पष्ट हो गया। तो उसके बाद अब कोई चारा नहीं बचता है कि आप इस्तीफा नहीं लें। रोहित।
जी, लेकिन नीतीश कुमार अपनी पीठ थपथपा सकते हैं क्या, जैसे कोशिश कर रहे हैं उनके नेता? बहुत बहुत शुक्रिया वैसे फिलहाल बात करने के लिए सुजीत हमसे। सुजीत बता रहे हैं कि किन परिस्थितियों में आखिरकार मजबूरन नीतीश कुमार को इस्तीफा लेना पड़ा अपनी मंत्री मंजू वर्मा का। रोहित सिंह इस समय लाइव मौजूद हैं, मंत्री के घर के बाहर हैं। मंत्री मीडिया से बात नहीं करेंगी आज, अंदर से ये संकेत मिल रहे हैं। माना जा रहा है कि कल वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मीडिया से बात करेंगी और साथ ही उनके जो सहयोगी हैं, उनके साथी हैं, उनके समर्थक हैं, वो आरोप लगाने लगे हैं कि मीडिया के दबाव में इस्तीफा कराना पड़ा, मीडिया ने माहौल ऐसा बना दिया था जिसकी वजह से इस्तीफा हुआ।
ब्रजेश ठाकुर जो बात कह रहे हैं और सी बी आई से निकले जो कॉल डिटेल्स इशारा दे रहे हैं कि उनके पति और ब्रजेश ठाकुर के बीच में सांठगांठ थी, उनके बीच में संबंध थे, उनको वजह नहीं मान रहे हैं, बल्कि वजह मान रहे हैं इस बात को कि मीडिया ने दबाव बना दिया। मीडिया के दबाव से इस्तीफे होते हैं क्या आलोक जी? कहीं ना कहीं कोई आग होती है, कोई चिंगारी होती है, तभी तो धुआं उठता है। मीडिया भी तो खबर ऐसे नहीं चला देता।
दबाव। और दूसरा, जैसा आपका काम है आज तक है, इस तरह के जो इन्वेस्टिगेटिव चीज़ें हैं उनके पास पता होती है। कई बार लोग सामने नहीं आते हैं, उसको मीडिया के नाम पर वो अकेल करके ये कह सकते हैं कि अपना पल्ला झाड़ रहे हैं। राजनीतिज्ञों को कम से कम अपने ऊपर भी कहीं लेना चाहिए कि हमारे दामन में कभी कुछ गड़बड़ हो गई है तो हमें उसके लिए स्वीकार करें, लेकिन वो ना स्वीकार करके रोहित जी, लेकिन चलिए कम से कम मीडिया की तारीफ, इसको तो तारीफ के रूप में लेना चाहिए। कहीं उसके सबूतों की, उसकी जो आरोप थे उन पर कहीं ना कहीं कोई पुष्टि से ही तो अब इस्तीफे की बात हुई। खाली मीडिया के कहने से तो कोई इस्तीफा होता नहीं है। रोज़ डिमांड होती है, अपोजिशन की डिमांड होती है, मीडिया कई बार उस चीज़ों को एक्सपोज करता है। कितनी ही गड़बड़ मान लीजिए वहाँ पर कोई काम नहीं हुआ, वहाँ पर यदि गड़बड़ हुई, और ये तो विभत्स कांड है। मुझे लगता है नीतीश जी जितना नैतिकतावादी है और वो सचमुच में सीनियर नेता है, उनके ऊपर कुछ आरोप नहीं थे, लेकिन उनको तो पहले दिन इस्तीफा मांग लेना चाहिए था। जिस तरह से पहले भी उन्होंने, ठीक है आर जे डी के साथ उनके जो संबंध हुए न हुए, लेकिन ये ऐसा मामला था जिसमें इतना विभत्स कांड बच्चियों के साथ जो हुआ, उसके बाद उनको सबसे पहले कम से कम क्लीन होने के बाद, आप याद करिए कई ऐसी परंपरा रही है, जरा सा कोई भी मामला होता था, आडवाणी जैसे उन्हें तुरंत पहले पार्टी से भी उसने अपने पद से इस्तीफा दिया, पार्टी पार्लियामेंट से इस्तीफा दिया। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो बड़े नेता पहले होते थे राजनेता, वो कोई भी आरोप आने के बाद जब वापस क्लीन हो जाते हैं फिर से उनको सरकार में शामिल कर लेते। यदि ये सही है कि हो सकता है कि मंत्री को ज़्यादा पूरी जानकारी थी नहीं थी, वो तो सबूतों से पता चलेगा, लेकिन उनके पति का इन्वॉल्वमेंट होने के बाद चूँकि सरकार से सहायता मिलती थी, सबसे बड़ी बात रोहित जी ये नहीं है कि मीडिया क्या कह रहा है, जो सरकार का रिकॉर्ड मिला है कि कितना उनको सहायता दी गई है।
दिल्ली में एक फेक डिग्री दिल्ली में एक फेक डिग्री केस हुआ जिसमें केजरीवाल के मंत्री पर आरोप लगे। केजरीवाल ने कहा हमने मंत्री से पूछ लिया है, उन्होंने बता दिया है कि कोई दिक्कत नहीं है, ये सब आरोप झूठे हैं और हम ये मानते हैं। क्या नीतीश कुमार की स्थिति भी बिल्कुल वैसी नहीं थी कि उन्होंने मंत्री से ही पूछ लिया, मंत्री ने कह दिया कि नहीं सब सब झूठ बोल रहे हैं और नीतीश कुमार ने मान लिया और कहा कि ठीक है मंत्री अपने पद पर बनी रहे।
और देखिए कोई भी जो आरोपी होता है वो ये तो नहीं कहेगा कि हमने अपना, जब तक कोई सामने ज़्यादा चीज़ सामने नहीं आती है, उसे तो यही भरोसा होता है जितने समय में और रह सकूँ तब तक सबूतों को और कैसे नष्ट किया जा सके। अच्छा, उसको अंदाज़ नहीं होगा कि कॉल डिटेल्स इस तरह से निकल सकती है। उनके पति वहाँ जाते भी थे, कितनी बार गए। अब वो ठीक है उन्होंने अपराध किया नहीं किया, लेकिन उसको प्रश्रय तो मिला ना। आप जानते हैं रोहित जी, बिहार हो या कोई राज्य, दिल्ली में भी मंत्री यदि जाता है, गाड़ी से गया तो उस जो जिसके ऊपर अवैध रूप से यदि चल रहा था, यदि जानकारी होते हुए उसको खाली एक यदि रिपोर्ट भी आई, टाटा इंस्टीट्यूट की भी यदि रिपोर्ट आई थी, तो उसके बाद भी यदि मंत्री वहाँ जाते रहे, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं उसको मदद मिल रही थी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से। यही एक बड़ा आरोप है। बच्चियों के साथ अत्याचार में वो शामिल थे या नहीं थे, लेकिन कम से कम ऐसे बालिका गृह में जहाँ पर गड़बड़ियाँ हो रही थी उसको सहायता देने में अपने रसूख को इस्तेमाल करना, जातिगत समीकरण तो अपनी बात है, लेकिन रसूख को कि देखो मंत्री मेरे यहाँ आता है, उस कहकर के अधिकारियों को दबाओ, अधिकारियों से सही रिपोर्ट, गलत रिपोर्ट को जो उसके खिलाफ थी उसको दबाने की कोशिश, पुलिस को प्रभावित करने की कोशिश, ये सब बड़ी गंभीर स्थिति है।
हम्म हम्म
और इसलिए अपेक्षा जो आप या जो मीडिया यदि चलाता है कि भाई देखिए, बेहतर यही है कि यदि आपके ऊपर कोई अपराध आया है सामने और यदि उसको जब तक सिद्ध नहीं होता तब तक आप हट जाइए। यदि सिद्ध हो जाएगा कि निरपराध है, यदि वो व्यक्ति खुद अपराधी कह दे कभी आए नहीं, कोई सबूत ऐसा नहीं मिला, तो वापस मंत्रिमंडल में शामिल हो जाइए।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन यहाँ मीडिया को दोषी ठहरा करके और लगातार उसको सहायता दी गई, इसकी तो और आगे सी बी आई की जांच में ज़्यादा शायद पता चलेगा।
हम्म शेखर अय्यर, आप इस पर कमेंट करना चाहेंगे? जो पूरी घटनाक्रम बिहार की राजनीति में जिस तरीके से चीजें हुई हैं, विपक्ष दिल्ली तक आ गया, जंतर मंतर पे पूरे दिन प्रोटेस्ट चलता रहा, सारा दिन टीवी चैनल्स पर वो लाइव टेलीकास्ट था, तेजस्वी यादव, अरविंद केजरीवाल, राहुल गांधी, आपको लगता है कि नीतीश कुमार ने कहीं ना कहीं एक ग्राउंड लूज किया है जो उन्होंने अपनी एक इमेज बिल्ड की थी, खासतौर पे इस घटनाक्रम के बाद?
बिल्कुल, देखिए मुझे समझ नहीं आ रहा है कि नीतीश कुमार की क्या ये ज़रूरत पड़ी कि इनको इस तरह की डिफेंड करना पड़ा, इतना समय लेना पड़ा। और मामला आज ब्रजेश ठाकुर वो जेल के गाड़ी में जा रहे हैं और टीवी वालों से दो तीन बात कहने के बाद ये बड़ा खुलासा हो रहा है। मुझे लगता है कि देखिए, वैसे ही तो पहले से ही, पहले दिन से ही, क्योंकि मंजू वर्मा सामाजिक कल्याण मंत्री हैं और ये जो गृह जो है वो समाज कल्याण मंत्री डिपार्टमेंट के अंदर आता है, उनकी फंड्स उनको मिल रहा है, तो क्या ऐसी एक प्रिंसिपल रिस्पॉन्सिबिलिटी तो बनती है, एक एक नैतिक रिस्पॉन्सिबिलिटी जब है, जिम्मेदारी है, खुद को इस्तीफा देना चाहिए था। क्योंकि आज ऐसी स्थिति है कि कि एक व्यक्ति ब्रजेश ठाकुर, जिनके बारे में कुछ पता नहीं था एक महीना पहले, आज ऐसी चीज़ें आ रहे हैं कि कोई कह रहा है कि वो बड़ा पत्रकार था, कोई टिकट के लिए ले रहा था, कोई उसका कोई एक्रेडिटेशन था,
हम्म
अखबार का मालिक, बाकायदा मालिक।
कोई मतलब बड़ा मतलब ये सारी चीज़ें ये जा रहा था कि ये जो व्यक्ति बहुत प्रभावशाली है, उनके लिए पॉलिटिकल कनेक्शंस है, बड़ा उनके इन्फ्लुएंस है और इतना हेल्पलेस है एक मंत्री, और क्योंकि उनकी हस्बैंड उनसे एक कांटेक्ट में है, मुझे लगता है कि सवाल बहुत बड़ा सवाल है। क्योंकि चीज़ मंत्री का रहना, इस्तीफा देना बात नहीं है, बात है कि इस तरह की जो चीज़ें चल रही थी उस आ, कल्याण गृह में और बच्चे जो इसके शिकार हुए, क्या इसकी जिम्मेदारी सबके पर पड़ती है? और मुझे समझ नहीं आ रहा है नीतीश कुमार जैसे बड़े मैच्योर्ड नेता इस मामले को ऐसे क्यों मिसहैंडल किए।
हम्म हम्म हमारे साथ रघुवंश प्रसाद सिंह आ गए, आर जे डी के नेता। रघुवंश जी, स्वागत है आपका आज तक पर। आखिरकार मंत्री मंजू वर्मा का इस्तीफा कराना पड़ा नीतीश कुमार को, आपकी प्रतिक्रिया?
रघुवंश जी, मेरी आवाज आ रही है आप तक? शायद रघुवंश जी का फोन कट चुका है, संपर्क उनसे कट गया है, वापस उनसे दोबारा कनेक्ट होने की कोशिश करेंगे। जो बात शेखर अय्यर आप कह रहे हैं, जो बात पिछले कई दिन से लगातार कही जा रही है कि नीतीश कुमार जो उन्होंने अपनी एक छवि बनाई है उसको डेंट कर रहे हैं, ऐसे मंत्री का बचाव करके जिसके ऊपर इतने संगीन आरोप हैं, जिनको लेकर देश भर के लोगों का सर शर्म से झुक रहा है, जिस मामले को लेकर घर परिवार में लोग बात तक करने से कतरा रहे हैं। श्री कृष्ण जी, मैं आपसे भी एक कमेंट चाहता हूं जल्दी से इस पर कि नीतीश कुमार ने जो छवि अपनी एक बनाई थी, जिस आधार को बताते हुए उन्होंने कहा कि हम आर जे डी से अपने संबंध तोड़ रहे हैं, क्या आपको नहीं लगता कि इस मामले ने वो पूरी छवि धराशायी कर दी उनकी?
हाँ, इस मामले में तो जिस तरह से जो इमेज पहले थी नीतीश कुमार की, और इस इस घटना के बाद तो लगता है पूरी छवि खराब ही हो गई है और काफ़ी मुश्किल रहेगा उनको अभी फिर ठीक करने में, क्योंकि इतने दिन से ये चल रहा है मामला, पार्लियामेंट में उठा, विपक्ष भी इधर आ गए, सब उसके ऊपर इतना कर रहे थे।
हम्म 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 थोड़ा सा रोकूं आपको, रघुवंश जी फोन लाइन पर आ गए एक बार फिर से हमारे साथ।
ओके ठीक।
रघुवंश जी, मेरी आवाज आ रही है आप तक?
हाँ ठीक।
रघुवंश जी, आखिरकार नीतीश कुमार को इस्तीफा कराना पड़ा मंत्री मंजू वर्मा का, क्या कहते हैं आप, प्रतिक्रिया आपकी?
कल ही हमने मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार से इस्तीफा मांगा था कि रेल दुर्घटना साधारण एक हुई थी असम में, उस पर उन्होंने त्याग पत्र दे दिया था। अब इतनी शर्मसार घटना जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई है कि सरकार कसूरवार है, इतने लंबे दिनों तक किस परिस्थिति में पैसे उनको मिलते रहे और कोई बीच में देखा नहीं, कोई जांच नहीं किया, कोई छानबीन नहीं किया, और पार्लियामेंट रुका, राज्यसभा लोकसभा दोनों में सवाल उठा, और इधर जनता में आक्रोश है, लोगों में आशंका है और बिहार के माथे पर कलंक लगा, शर्मसार हो गए लोग देश भर के। तो मुख्यमंत्री को त्याग पत्र देना चाहिए जो बचावा करते रहे इतने दिनों से मंजू वर्मा को। और वो सत्रह बार वार्ता हुई है फोन से, वो जो जेल में भेजा गया है जिसको, और इनके हस्बैंड से, माननीय मंत्री के हस्बैंड से। तो ये क्या बता रहा है। और बिहार के ग्यारह जगह स्थानों में सब जगह यही हाल है, कहीं पिटाई हो रही है बच्चों की, कहीं पिटाई उनको दुर्व्यवहार हो रहा है, और इस तरह से क्या हो रहा है। तो इसलिए मुख्यमंत्री को इस्तीफा करना चाहिए। हम तो कल मांग की है मुख्यमंत्री से इस्तीफा। आई बलि के बकरा बनाए मंजू वर्मा के इस संपूर्ण घटना, जहां एन जी ओ सृजन घोटाला में एन जी ओ मालिक है, सरकार के पैसे जमा हो रहे हैं एन जी ओ के पास, तो उसी तरह से यहाँ एन जी ओ मालिक बना हुआ है, उसको कोई देखने वाला, कोई जांच करने वाला नहीं है। आई सब सरकार के लोग घूम रहे हैं कल्प्रिट के साथ।
हम्म
इसलिए मुख्यमंत्री का इसमें इस्तीफा होना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। रघुवंश उपाध्यक्ष हैं आर जे डी के, वो ये कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री का इस्तीफा होना चाहिए और हमने इस्तीफा मांगा था, मजबूरन सरकार को इस्तीफा कराना पड़ा। और अब रुख कर रहे हैं हम दूसरी बड़ी खबर का। दक्षिण भारत में सुपरस्टार कहे जाते थे राजनीति के, आज उनकी अंतिम यात्रा में लाखों लोग इस समय उमड़े हुए हैं। भारत की राजनीति के सबसे सीनियर नेताओं में से एक रहे एम करुणानिधि, उनको आज अंतिम विदाई दी जा रही है। उनके आठ दशक के सार्वजनिक जीवन, जिसमें साठ साल से ज्यादा का चुनावी जीवन शामिल है, उसके बारे में आपको बताएंगे, उनकी अंतिम यात्रा दिखाएंगे। जो व्यक्ति उन्नीस सौ सत्तावन में पहली बार चुनाव लड़के जीता हो और दो हज़ार सोलह में आखिरी बार चुनाव लड़के जीता हो और हर बार चुनाव जीता हो, वो थे एम करुणानिधि। और यही वजह है कि आज आठ दशक के अपने सार्वजनिक जीवन के बाद जब उनकी अंतिम विदाई हो रही है तो हजारों की तादाद में तमिलनाडु के लोग चेन्नई में सड़कों पर उतर आए हैं अपने इस नेता का एक दर्शन करने के लिए, उनकी आखिरी झलक पाने के लिए और उनको अंतिम विदाई देने के लिए। उनकी विदाई का दुख ऐसा है, आप इसी से समझ सकते हैं कि बड़ी तादाद में लोग घायल हो गए इस बात को लेकर जब आवाज उठनी शुरू हुई कि उनकी अंतिम संस्कार की जगह वो क्यों नहीं है जहां सारे बड़े नेताओं को अंतिम जगह दी गई है। मामला अदालत तक भी चला गया। आखिरकार अदालत को यह कहना पड़ा कि इनको भी वहीं पर जगह देनी पड़ेगी। चेन्नई में मरीना बीच, जहां पर आपने जयललिता को आखिरी विदाई लेते हुए देखा था, वहीं पर आज करुणानिधि की भी आखिरी विदाई होगी और ये जनसैलाब आप देख सकते हैं उनको जो अंतिम विदाई देने के लिए इस समय उमड़ आया है। बारह बार के विधायक और एक बार के एम एल सी और पांच बार तमिलनाडु के मुख्यमंत्री रहे एम करुणानिधि। और कहा जाता है कि तमिलनाडु की राजनीति में एक अलग अध्याय वो एम करुणानिधि के नाम का लिखा जाता है। हमारे साथ शेखर अय्यर है, उनके बारे में और बताएंगे। हमारे साथ श्री कृष्ण जी हैं, वो भी उनके बारे में और बताएंगे। शेखर अय्यर, इतने लंबे समय तक कोई नेता अगर रहे तो उसके जीवन में निश्चित तौर पर बहुत सारे उतार चढ़ाव होंगे। ऐसे कौन से मौके हैं एम करुणानिधि के जीवन के जो आज के दिन आपको लगता है कि आपको याद आए?
पहले तो वो जिस तरह कर अन्नादुरई, क्योंकि पहली बात है कि जब नाइनटीन सिक्सटी सेवन में जब पहली बार चुनाव में कांग्रेस को हरा के डी एम के जो सत्ता पे आए, ये अन्नादुरई जो जिन्होंने पहला डी एम के के मुख्यमंत्री बने थे, उनके ये साथी रहे। लेकिन दो साल में नाइनटीन सिक्सटी नाइन में अन्नादुरई का देहांत हो गया। उसके बाद सारा जिम्मेदारी करुणानिधि के कंधों पे आया। तो वो एक बड़ा टर्निंग पॉइंट है कि डी एम के का इतना बड़ा करिश्मेटिक लीडर जैसे अन्नादुरई, उनके बाद ये इनके जिम्मेदारी इनको लेनी पड़ी। उसके बाद हमने देखा सिक्सटी नाइन, सेवेंटी और सेवेंटी वन चुनाव में भी करुणानिधि जीत के आए, क्योंकि उनके साथ प्रचार में लगे हुए थे एम जी रामचंद्रन, जो बड़े फिल्म एक्टर हैं, जिनको एम जी आर के नाम में पुकारा जाता है, उन्होंने इनके साथ कैंपेन किए। लेकिन एक साल में इन दोनों के बीच में एक झगड़ा शुरू हो गया, जो पार्टी के फंड्स के हिसाब किताब को लेकर। उसके बाद एम जी आर ने अपना अलग पार्टी बनाया। वो दूसरा जो एपिसोड है जो करुणानिधि कभी भूल नहीं सकते, जिसके पिछले पचा, वो पचास साल में कम से कम बहत्तर से लेकर जब तक एम जी आर का देहांत हुआ नाइनटीन एटी सेवन तक, ये बड़े फैक्टर रहे। और जब तक एम जी आर जीवित थे तब तक करुणानिधि सत्ता पे वापस नहीं आए। इसलिए जो बीच का जो तेरह साल का गैप है, वो उस गैप है जिस गैप पे एम जी आर सुप्रीम वो रहे। और तीसरी जो तीसरी जो चैप्टर जो है, जब टू जी स्कैम जब सामने आया, उनकी परिवार के लोग ही उसमें शामिल की जो बातें आई, और वो बड़े बड़ा झटका था उनके लिए, क्योंकि अपने कनिमोझी, अपनी बेटी, जिस बेटी को बहुत प्यार करते थे, वो बेटी का नाम उसमें आ गया था। ए राजा, एक दलित मंत्री जिनको इन्होंने मतलब एक कैडर से पिकअप करके इनको नेता बनाया था, वो भी उनका नाम शामिल आया। और दूसरा जो घर, जो इसके बाद या इसके तो उसके पश्चात जिस तरह फैमिली के अंदर, यानी फर्स्ट फैमिली के अंदर, करुणानिधि के परिवार के अंदर जिस तरह अपने बड़े बेटे अलगिरी और स्टालिन के बीच में झगड़ा, और मारन मारन क्योंकि वो उनके भतीजा थे, और उनके और इन परिवार के बीच में जो झगड़ा, क्योंकि जो जो हमेशा करुणानिधि कहते आते थे कि मेरा पार्टी कैडर का पार्टी है, और सबको अपने कैडर को हमेशा कहते थे ये मेरे साथ जो जन्म लिए हुए मेरे भाई हैं, मेरे बहन है। लेकिन जो कैडर पार्टी जिस तरह कन्वर्ट हो गया था एक फैमिली पार्टी, वो वो मैं मानता हूँ वो चौथा ये है। और जो पांचवी जो है, पांचवी जो चीज़ें हैं, जिस तरह उन्होंने जयललिता अभी जो नाइनटीन मतलब दो हज़ार सोलह में जो चुनाव हुआ, जब दोबारा जयललिता जीत के फिर वापस आ गई, वो भी उनके लिए बड़ा पर्सनल झटका था, क्योंकि पहले ये क्योंकि एम जी आर जब तक जीवित थे कभी डी एम के सत्ता पे नहीं आई, लेकिन जयललिता आने के बाद वो रोटेशन पे चलता था कि पाँच साल जया, पाँच साल करुणानिधि, वो ब्रेक हो गया था दो हज़ार सोलह में।
हम्म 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 करुणानिधि। एक चीज मैं आपसे पूछता हूं कृष्णा जी, आखिर ऐसा क्या है जो जयललिता और करुणानिधि उन दोनों के बीच में एक ऐसी नफरत का रिश्ता बताता है राजनीतिक इतिहास कि जिसमें हम लोगों को कम से कम उत्तर भारत के रहने वालों को तो उनकी वही तस्वीर याद आती है जब आधी रात को खींच के उनको घर से निकाल दिया गया था और गिरफ्तार किया गया था।
नहीं, इसके पहले इसके पहले आपको होगा कि जब असेंबली में जो हुआ था किस्सा, जिस तरह से इसके जयललिता के कपड़े फाड़े, तो वो बहुत बहुत महत्वपूर्ण घटना है, क्योंकि उसी में से वहाँ से उनका रिश्ता बिल्कुल ही टूट गया।
हम्म कपड़े फाड़ने वाला किस्सा। हम्म हम्म
और क्योंकि दूसरा है कि जब से एम जी आर गए, उन्होंने जयललिता को अपने साथ रखा, उनको पार्टी प्रोपेगेंडा सेक्रेटरी रखा, तो ये सब देखते देखते उन्होंने फिर उस जयललिता को काफ़ी एनकरेजमेंट दिया है एम जी आर ने, उसी के कारण जयललिता आगे आई।
हम्म
और ये सब इनको रहा नहीं गया करुणानिधि को, क्योंकि ये सोच रहे थे कि अपना मैं और अपने परिवार को ही आगे करेंगे, और वहाँ देखा कि ये जयललिता आ गई।
हम्म हम्म
और जयललिता को एक और महत्व है कि उन्होंने फिल्म के थ्रू भी बहुत अच्छा अपना जो एम जी आर के साथ रोल किया है, वो भी काफ़ी असर पड़ा है उनका।
हम्म
तो फिल्मों का भी बहुत बड़ा रोल रहा है, अहम रोल रहा है साउथ तमिलनाडु में। और इनका सबसे बहुत महत्व है कि एम जी आर इन्हीं के स्क्रिप्ट को लेके फिल्म में एक्ट करके और ये आगे आए एम जी आर, और इनको साइड कर दिया तेरह साल।
हम्म हम एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, लेकिन ब्रेक के बाद यह सवाल भी निश्चित तौर पर होगा कि दक्षिण भारत की राजनीति में पहले जयललिता और अब करुणानिधि के जाने के बाद क्या दक्षिण भारत की राजनीति अनाथ हो गई है? उत्तर भारत के नेता अब वहां पर जगह तलाशने लगे हैं, स्कोप तलाशने लगे?
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो bharat tak को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए।